पोर्टफोलियो पे 30 परसेंट का लॉस खा लिया तो इस 30 परसेंट को मेकअप करने के लिए आपको 43 परसेंट गेन करनी पड़ेगी। ठीक से समझिए इस चीज को। ये जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की टेबल है ना फ्रेंड्स, ये अगर आप आज समझ जाओ तो आपकी आधी तकलीफ तो यहीं खत्म हो गई। दोस्तों नमस्ते, मैं bharat jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों के प्यार से हमारा चैनल एक लाख सब्सक्राइबर्स को पार कर गया है, हमारी यूट्यूब फैमिली बड़ी हो रही है और आपका प्यार, आपका सपोर्ट इस तरह से मिलता रहा तो हम इसी तरह से एनकरेज्ड होते रहेंगे और आपके लिए इसी तरह से लर्निंग वीडियोस लेके आते रहेंगे। शुक्रिया फ्रेंड्स। तो हाँ, अगर आप ये चैनल देख रहे हो तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन की वजह से ही ये हमारा जो चैनल है ग्रोथ हो रही है और आपके दुआ से, आपके आशीर्वाद से ये ग्रोथ होती रहेगी। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आपको क्या लगता है कि आपकी एक्यूरेसी लेवल कितनी होनी चाहिए मार्केट में पैसे बनाने के लिए? जब भी हम ये सवाल अपने आप से करते हैं या जब भी हम इस सवाल के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में, हमारे जहन में एक ही फिगर आता है कि हमारी एक्यूरेसी लेवल कम से कम 70 टू 80 परसेंट होनी चाहिए और हमें कम से कम 70 से 80 परसेंट टाइम एक्यूरेट होना चाहिए मार्केट में पैसे कमाने के लिए। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि ये एकदम गलत है, एक्यूरेसी लेवल से मार्केट में पैसा बनाने नहीं बनाने का कोई भी कनेक्शन नहीं है। आज हम डिस्कस करेंगे रिस्क मैनेजमेंट की ऐसी टेक्निक्स और ऐसे तरीके जहां पर आप 70% बार गलत होकर भी मार्केट में पैसे कमा पाएंगे। तो जरूर देखिएगा वीडियो और अपने सुझाव, अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर हम बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के मार्केट में जाके ट्रेड करते हैं तो आपको क्या लगता है कि हमारी विनिंग और लूजिंग की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है? फ्रेंड्स, अगर आप बिना technical analysis सीखे भी जाके मार्केट में ट्रेड करते हो तो there is a 50% chance कि आप विन कर सकते हो और 50% चांस लूजिंग के हैं। अगर आप सिर्फ कॉइन को टॉस करोगे ना कि कॉइन को टॉस, हेड आया तो मैं बाई करूंगा, सेल आया, टेल्स आया तो मैं सेल करूंगा, हेड आया निफ्टी बाई, सेल आया टेल आया निफ्टी सेल, अगर आप ये भी करोगे ना तब भी over the number of times, over the number of trades आपकी जो प्रोबेबिलिटी है विनिंग की और लूजिंग की वो 50-50% होती है। बिना कोई technical analysis के, बिना कोई साइंस को लगाए आप 50% बार मार्केट में हार सकते हो, 50% बार मार्केट में जीत सकते हो। ये चीज आप जानकर बहुत रख, आराम से रखिए। तो फिर हम technical analysis वगैरह क्यों सीखते हैं, हम price action क्यों सीखते हैं, हम इंडिकेटर, मोमेंटम, ब्रेथ एनालिसिस क्यों सीखते हैं? हम technical analysis सीखते हैं ओनली फॉर हमारा रिस्क मैनेजमेंट। हमारा रिस्क को कैसे मैनेज करें। जब हम जीत रहे हो आप जब विन कर रहे हो और आप जब लूज कर रहे हो, हम जब विन कर रहे हैं तो हम इस विन को ज्यादा करें और जब हम लूज कर रहे हैं तो हम लूज को लेस करें, यानी कि लूजर्स को हम जल्दी से कट करें और विनर्स को हम राइड करते रहे। अगर 50% बार भी हम ये कर लेते हैं तो हमारी जो, अ, अ, जो परफॉर्मेंस रहती है ट्रेडिंग में वो माइंड ब्लोइंग रहती है। Only by getting right 50% of the time you can make tremendous money. मैं आपको आज यही दिखाने वाला हूं और सारा गेम फ्रेंड इसका ही है, जितना गेम है ये रिस्क एनालिसिस का ही है। और उसके बाद आप अगर बाकी मेथड सीख लेते हो, price action सीख लेते हो, मोमेंटम सीख लेते हो, ब्रेथ एनालिसिस सीख लेते हो, ये तीन चार चीज पांच चीज मिला के सीख लेते हो, तो ये जो ऑड्स है ये हमारे फेवर में आ जाती है। तो अभी ये न्यूट्रल ऑड्स हैं, 50-50 मतलब न्यूट्रल ऑड्स हैं, और जब हमारे फेवर में आती है तो आइदर 60% या 70% ऑड्स जो हैं वो हमारे फेवर में आती है, राइट। और इस, इसका मतलब ये है कि अगर आप कुछ नहीं सीख रहे हो तो अगर आप 10 ट्रेड लेते हो तो उसमें 5 विनर्स होंगे और 5 लूजर्स होंगे, ठीक है, 5 विनर्स होंगे, 5 लूजर होंगे। लेकिन अगर हम ऑड्स अपने फेवर में करते हैं, अगर समझिए आपकी 60% ऑड है, आपकी 60% ऑड है, आपकी एक्सपेक्टेंसी या जो भी है, मैं बाद में बताऊंगा एक्सपेक्टेंसी क्या होता है, तो विनर्स जो होते हैं वो 6 होते हैं और लूजर्स जो होते हैं वो 4 होते हैं। तो technical analysis और बाकी जो भी चीज आप करते हो stock market में, कोई भी स्टडी करते हो, वो हम अपना हमेशा ऑड्स जो है वो हमारे फेवर में करने के लिए करते हैं। और लेइंग ऑड्स मतलब कि ऑड्स हमारे फेवर से बाहर निकल जाए। तो ये चीज हमें सबसे पहले अपने दिमाग में घुसा लेनी है और ये चीज को, ये चीज को हम लोगों को समझना है कि अगर आप कुछ भी नहीं जानते तब भी आपकी विनिंग रेट 50-50% रहती है। अब मार्केट में, मार्केट में अगर हमें पैसा कमाना है, सुपर परफॉर्मेंस की बात करते हैं, 200%, 300%, अगर इस तरह से अगर हमें पैसा कमाना है तो तीन चीजों की हमें सबसे ज्यादा जरूरत होती है। सबसे पहले होती है एज। एज मतलब technical analysis. वो अगर देखिए टेक्निकल, आप अगर फंडामेंटल वाले हो तो आपका एज फंडामेंटल एनालिसिस है, लेकिन मेरे ख्याल से technical analysis एक ऐसी साइंस है जो हर एक चीज को लीड करती है अगर आप इसे ठीक से समझे तो। तो सबसे पहले हमें चाहिए एज, जो कि ये जो 50-50% जो अभी हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में डिस्कस की, उसको थोड़ा सा आपके तरफ स्क्यू कर दे और ये समझिए इसको 60 और 40 कर दे, बस, इससे ज्यादा नहीं। वैसे तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि अगर आप ओनली 30% टाइम भी राइट हैं तो आप कैसे पैसा कमा सकते हैं। ये तो हम थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी अपने फेवर में स्क्यू कर रहे हैं, अपने फेवर में लेके आ रहे हैं। तो 50-50% से देखिए, 50-50% अगर एक बंदर से भी ट्रेड कराएंगे ना तो 50-50% उसकी प्रोबेबिलिटी रहती रहेगी। तो हम तो इंसान है, हमारे पास दिमाग है, राइट। हम तो एक, आ, पढ़े लिखे बंदे, हम समझ सकते हैं, हम सोच सकते हैं, तो हम थोड़ा सा बंदर से एडवांस हो जाते हैं, बंदरों से, तो हम अपने ऑड्स को 60% बढ़ा लेते हैं। दूसरी चीज जरूरी होती है एक एक्सपेक्टेंसी। एक्सपेक्टेंसी मतलब कि यही कि technical analysis एक एज हो गई और ये technical analysis को यूज करके हम क्या करेंगे, अपनी एक्सपेक्टेंसी बढ़ाएंगे, मतलब कि 50-50% के ऑड से थोड़ा सा आगे निकलेंगे। और तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है फ्रेंड्स, ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। इसको अगर नहीं समझा तो मार्केट में कुछ नहीं समझा। ये ही आपकी लक्ष्मण रेखा है, यही आपका ब्रह्मास्त्र है जो आपको मार्केट में समझना है। और मैं आज आपको जो बताने जा रहा हूं फ्रेंड्स, ये just a tip of an iceberg है। आप समझ के रखो, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत बहुत बड़ा चैप्टर है और जो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा वो एक छोटा सा एग्जाम्पल होगा और आप वो छोटे से चीज को देखकर आप समझ जाओगे कि ये कितनी गहराई और कितना डेप्थ है इस समुद्र में। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की। अब रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है, पहले हम ये देखिए रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात करते हैं। इसका मतलब, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का मतलब होता है कि आप, आप अगर एक ट्रेड लेते हो तो उसमें आपका एक रिस्क इन्वॉल्व रहता है और आपका एक रिवॉर्ड इन्वॉल्व रहता है, राइट। मतलब कि आप कुछ दाव पे लगाते हो कुछ जीतने के लिए। सो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का मतलब है कि आप कितना पैसा खोने को तैयार हो to earn some return, okay. तो अगर समझो कि अगर आप पचास रुपए खोने को तैयार हो तो आपकी एक्सपेक्टेंसी ये होती है कि कम से कम हम सौ रुपए कमाएं, ओके। तो अगर ये पचास रुपए का रिस्क आप लेते हो सौ रुपए कमाने के लिए, तो आप कितना रिस्क लेना चाहते हो potential for the reward, right. एक चीज याद रखिएगा कि ट्रेड लेने के पहले ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो डिफाइन होगा, ये बहुत जरूरी है before entering into a position. कई बार क्या होता है ना कि जोश जोश में अपने पोजीशन ले लेते हैं। अब आप यहां समझो कि अगर ये प्राइस एक्ट, ये एक रेजिस्टेंस है, राइट, और यहां पर आके ये एक गैप अप होता है, ये गैप अप होता है, ये सौ रुपए है, ये, ये रेजिस्टेंस सौ रुपए पे है, और ये अगर गैप अप हो रहा है तो ये समझिए एक सौ पचास रुपए पे गैप अप हो गया, एक सौ पचास रुपए पे गैप अप हो गया। अपने क्या करते हैं, जोश जोश में इसको यहां पर कम से कम एक सौ सत्तर रुपए में खरीद लेते हैं, एक सौ सत्तर रुपए में खरीद लेते हैं। तो अब अपना यहां से यहां तक का रिस्क कितना हुआ, सत्तर रुपए हो गया, सत्तर रुपए हो गया। तो हम क्या करते हैं ना, हमने तो, हम लोगों को पहले ध्यान देना चाहिए था कि अगर यहाँ पर सत्तर रुपए में अगर हम खरीदेंगे तो हमारा रिस्क सत्तर रुपए होगा। ये हम खरीदने के बाद ध्यान देते हैं, तो वो नहीं करना चाहिए। ट्रेड लेने के पहले आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है आपके किताब में, आपके ट्रेड जर्नल में, आपके पीसी पे, आपके स्टिकी नोट्स पे, सब जगह लिख लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये नहीं लिखा तो आपको पता नहीं चलेगा कि किस जगह आप रॉन्ग हो रहे हो और किस जगह आपको एग्जिट करनी है। बहुत जरूरी है, एंट्री करना बहुत आसान है, एग्जिट करना बहुत मुश्किल है। आधा लोग तो एग्जिट ही नहीं कर पाते और लॉस को झेलते रहते हैं। तो बहुत जरूरी है कि पहले आप इस चीज को अपने दिमाग में रखिए। दूसरा, स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाइए। स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाने से अगर आप मार्केट ऑर्डर लगाते हो ना तो आप जो हीट ऑफ द मोमेंट पे ट्रेड करते हो। अगर आप स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाते हो कि नहीं मुझे यहीं पर खरीदना है, इतनी क्वांटिटी खरीदना है, यहीं पर एग्जिट होना है, तो आप स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाओगे तो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो डिफाइंड होगा। मार्केट ऑर्डर लगाना छोड़ दीजिए, प्रैक्टिस करिए पहले शुरू शुरू में ये स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा के, उसके बाद जब आपको प्रैक्टिस होने लग जाए, आप, आप उसमें पारंगत हो जाओ, उसके बाद आप अपना मार्केट ऑर्डर लगाइए। और हमेशा याद रखिए प्रॉफिट शुड बी ट्रेल्ड, ये तो बहुत जरूरी है। जब रिस्क स्टॉप लॉस आता है तो तुरंत काटना है, प्रॉफिट्स को हमें अलग-अलग लेवल्स पे ट्रेल करना है। तो ये चीज रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होती है और ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को समझना बहुत बहुत जरूरी है फ्रेंड्स। कोई इच्छुक है तो ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। और जब इसका उल्टा होता है, जब कोई आपको बोले risk reward ratio two is to one है, इसका मतलब क्या है कि आप दो रुपए दाव पे लगा के एक रुपए कमाने के इच्छुक है और ये अनफेवरेबल कंडीशन है, ये हमें नहीं करना है। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इस तरह से होता है, one is to four, one is to five, one is to six, उस तरह से हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को डिफाइन करते हैं। तो ये जनरल नॉलेज के लिए आपकी। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज इस वीडियो की सबसे पहली और इंपॉर्टेंट सीख, सबसे पहला और इंपॉर्टेंट टेक अवे है कि never let your losses run into double digits. Tattoo करा लीजिए इस चीज को, टैटू करा लीजिए। क्यों क्यों मैं आपको ये बोल रहा हूं कि अपने लॉस को कभी भी डबल डिजिट में रन नहीं करने दो। आइए, और ये एक बहुत मजेदार कैलकुलेशन मैं आपको दिखाता हूं, और ये कैलकुलेशन मैं आपको दिखाऊंगा तो आपके जो नैन चक्षु है वो खुल जाएंगे। आइए मैं आपको एक चार्ट दिखाता हूं। अब यहां पर फ्रेंड्स इस चार्ट को ठीक से समझने की कोशिश करिए, इस चार्ट को ठीक से समझने की कोशिश करिए। फ्रेंड्स देखिए, ये है आपका विनिंग एक परसेंट और ये है आपका लूजिंग एक परसेंट, मतलब कोई ट्रेड पे ये विनिंग और लूजिंग होता है। अगर आप इस चीज को समझिए, अगर आप किसी ट्रेड पे एक परसेंट लूज करते हो, आप किसी ट्रेड पे एक परसेंट लूज करते हो तो आपको वो लॉस मेकअप करने के लिए अगले ट्रेड पे एक परसेंट कमाना पड़ेगा। अगर आप किसी ट्रेड में एक परसेंट लॉस करते हो तो अगले ट्रेड में इस लॉस को मेकअप करने के लिए आपको एक परसेंट कमाना पड़ेगा। अगर आप किसी ट्रेड में समझिए पांच परसेंट की लॉस करते हो, पांच परसेंट की लॉस करते हो तो अगले ट्रेड में ऑलमोस्ट आपको पांच परसेंट कमाना पड़ेगा इस लॉस को मेकअप करने के लिए। या तो समझिए किसी एक लॉस, एक ट्रेड में अगर आप पांच परसेंट का लॉस करते हो तो दो ट्रेड में आपको two point five, two point five percent कमाना पड़ेगा इस लॉस को मेकअप करने के लिए। अगर आप किसी ट्रेड में दस परसेंट का नुकसान करते हो तो अगले ट्रेड में आपको ग्यारह परसेंट कमाना होगा इस दस परसेंट को मेकअप करने के लिए।
तो यहां पर जो डिफरेंस है वो अगर आप देखोगे तो मैनेजेबल है, मतलब कि ठीक है एक परसेंट खो के एक परसेंट दूसरे ट्रेड में कमाएंगे, पांच परसेंट किसी ट्रेड में लॉस हो रहा है तो पांच परसेंट दूसरे ट्रेड में कमाने से ये जो है मेकअप हो जाएगा। गड़बड़ कहां शुरू होती है? गड़बड़ शुरू होती है यहां से। यहां पर देखिए क्या होना शुरू हुआ। यहां पर ये जो लॉसेस हैं वो आपके अगेंस्ट में एक भयंकर रूप इख्तियार कर लेते हैं। कैसे? अगर आप किसी ट्रेड पे 20% का नुकसान करके रखे हो तो आपको अगले ट्रेड में 25% कमाना होगा इस ट्रेड के लॉस को मेकअप करने के लिए। अगर किसी स्टॉक में आप 20% का लॉस खाते हो तो उसको मेकअप करने के लिए अगले ट्रेड में आपको 25% का प्रॉफिट करना पड़ेगा। अब और थोड़ा डीप में आते हैं और थोड़ा आपको आपके साथ डिस्कस करते हैं। अगर किसी ट्रेड में आपने 30% का लॉस खा लिया, अगर आपने अपने पोर्टफोलियो पे 30% का लॉस खा लिया तो इस 30% को मेकअप करने के लिए आपको 43% गेन करनी पड़ेगी। ठीक से समझिए इस चीज को। ये जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की टेबल है ना फ्रेंड्स, ये अगर आप आज समझ जाओ तो आपकी आधी तकलीफ तो यहीं खत्म हो गई। जैसे मैंने आपको कहा कि ये तो सिर्फ एक ऊपरी आइसबर्ग का टिप है, tip, tip of an iceberg. Risk reward ratio बहुत गहरा चैप्टर है और खैर अभी मैं उसके बारे में और नहीं बात करूंगा। यहां पर देखिए, अब एक और चीज देखिए, अगर किसी ट्रेड में आप 50% लॉस खाते हो या आपका पोर्टफोलियो अगर 50% लॉस है तो उसको मेकअप करने के लिए आपको 100% गेन करना पड़ेगा। अब एक चीज समझिए, अब एक चीज आप समझिए, 1% लॉस होता है तो 1% गेन करना आसान है। हम सोचते हैं कि ठीक है 1% लॉस हुआ तो 1% गेन हम कर लेंगे, आसान है। 5% लॉस होता है तो 5% गेन करना भी मैनेजेबल है, ठीक है, ऑन एन एवरेज 5% हम गेन कर सकते हैं अगर 5% भी लॉस होता है तो। लेकिन अगर आप 30% लॉस करते हो, जो कि बहुत आसान है, 30% लॉस खाना, 30% लॉस करके पोर्टफोलियो को होल्ड करके रखना बहुत आसान है और ये करते हैं, तो आपको 43% गेन करना होगा।
अब आप मेरे को एक चीज बताओ, एक परसेंट नुकसान करके एक परसेंट गेन करना आसान है कि तीस परसेंट नुकसान करके फोर्टी थ्री परसेंट गेन करना आसान है? कितने स्टॉक्स होते हैं जो कि फोर्टी थ्री परसेंट बढ़ते हैं? अगर आप तीस परसेंट लॉस करते हो तो आपको फोर्टी थ्री परसेंट का गेन चाहिए इस तीस परसेंट के लॉस को मेकअप करने के लिए। और एक बात बताओ, कितने स्टॉक है जो फोर्टी थ्री परसेंट बढ़ते हैं? चलो ये भी मैं मान लिया कि ये भी मिल जाएंगे हमें अच्छे बुल मार्केट में, जो हम पिछले एक डेढ़ साल से दो साल से देख रहे हैं, ये भी मिल जाएंगे, लोगों को आदत हो गई। अगर आप पचास परसेंट का नुकसान करते हो, कोई स्टॉक को होल्ड करके रखे हो या पचास परसेंट का स्टॉप लॉस खा के रखे हो, उसको रिकवर करने के लिए सौ परसेंट का मूव चाहिए। अब ये बात बताओ कि कितने मार्केट में क्या चांसेस हैं कि अगर जो पचास परसेंट का अगर आप लॉस करोगे तो वो आप सौ परसेंट स्टॉक में कमाओगे। कितने ट्रेड आपको लेने पड़ेंगे? अगर आपने एक ट्रेड पे पचास परसेंट का लॉस कर दिया तो अगर दस दस परसेंट का भी आप प्रॉफिट करते हो तो आपको दस ट्रेड लेने पड़ेंगे। और एक बात बताओ, क्या दस ट्रेड आप लेकर उसमें सब में कमा पाओगे और सब में दस परसेंट का प्रॉफिट कर पाओगे? नहीं, इस दस ट्रेड में तो हो सकता है छह ट्रेड आपके लॉस हो या पांच ट्रेड आपके लॉस हो या चार ट्रेड आपके लॉस हो। तो अगर आप एक पचास परसेंट का लॉस खा जाते हो, उसको मेकअप करने के लिए आपके दाढ़ी के बाल और आपके सफेद सर के बाल सफेद हो जाएंगे। बहुत मुश्किल है। और यह चीज समझना बहुत जरूरी है कि अपने लॉस को जितना छोटा रखोगे उतना फायदा होगा, जितना छोटा रखोगे उतना फायदा होगा, जितना बड़ा रखोगे उतनी मुश्किलें आएंगी। इंपॉर्टेंट लेसन आपके लिए आज।
तो दोस्तों पार्ट वन यहीं ख़त्म करते हैं। इस एपिसोड को हम जारी रखेंगे नेक्स्ट वीक। आपने आज जो सीखा उसके फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए, नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए मैं bharat jhunjhunwala आप सबसे इजाज़त चाहता हूँ। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद एंड जय भारत।